Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो सभी लोग आ जाएँ, सभी को सूचना मिल चुकी थी जो भी कोर्स के बच्चे हैं कि उन लोगों का आज यहाँ पर test होगा। उनके साथ ही जो भी यूट्यूब के जो बच्चे हैं वो भी यहाँ पर test जो है वो अच्छे से देना है उनको। टॉपिक मैंने आप लोगों को बता दिया था कि जितना मैंने आप लोगों को पढ़ाया है उसी के आधार पर यहाँ पर test होगा। तो यहाँ मैं बात कर रही हूँ, कोर्स में मैंने जितना पढ़ा दिया है आपको तो वो सभी आप लोग याद करके आए होंगे अच्छे से। टाइम भी आप लोगों को बहुत अच्छे से मिल चुका है। तो देखिए मैंने आप लोगों को पढ़ाया कहाँ से कहाँ तक है, तो यहाँ पर मैंने आपको राजस्थान की history में ancient culture and civilization of Rajasthan, Kalibangan, Ahar, Ganeshwar, Bairat ये पढ़ा दिया है। और आठवीं से अठारहवीं शताब्दी में राजस्थान का इतिहास पढ़ाया है। गुर्जर प्रतिहार शासक, अजमेर के चौहान, दिल्ली सल्तनत के साथ संबंध मेवाड़, रणथंभौर और जालोर का, राजस्थान और मुगल जिसमें राणा सांगा, प्रताप, मान सिंह ऑफ आमेर, चंद्रसेन, राय सिंह ऑफ बीकानेर और राज सिंह ऑफ मेवाड़। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं आई होगी। आप लोग बहुत अच्छे से आज लोग प्रिपेयर होकर आए हैं और 100% यहाँ पर देंगे। और यहाँ पर मैं आप लोगों के 50 क्वेश्चन का test लेने वाली हूँ और 50 में से 50 के आंसर जो है वो आप लोगों को सही लगाने हैं जिन्होंने भी मेरे से पढ़ाई की है, ठीक है। तो क्योंकि मैंने जब भी पढ़ाया है आप लोगों को यही बोला है कि आप लोग साथ में ये चीज़ें जो है वो करते जाइए, इकट्ठा मत करिए। तो आप लोगों ने बहुत अच्छे से तैयारी कर ली होगी। लगभग दो दिन का टाइम जो है वो आप लोगों को दिया गया था। और देखिए एक एक पॉइंट जो है वह आप लोगों को अच्छे से क्लियर हुआ है या नहीं हुआ है वो आप लोगों को यहाँ test में पता चल जाएगा। कोर्स के बच्चों से उम्मीद करती हूँ कि 50 में से 50 के सही आंसर वो देंगे, ठीक है। और जो बच्चे यूट्यूब पर हैं वो प, वो बच्चे भी यहाँ पर बहुत अच्छे से तैयारी जो है वो test जो है देने की कोशिश करें। जो नहीं आता है तो वहाँ देखिए कि कहाँ आपके अंदर कमी है, तैयारी जो है वो अभी से ही करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। कॉपी पेन जो है वो उठा लें। चार ऑप्शन होंगे, चार में से कौन सा ऑप्शन आपका सही रहेगा उसे आपको लिखना है कि क्वेश्चन वन का आंसर ए है, बी है, सी है या डी है, ठीक है। और जैसे ही 50 क्वेश्चन हो जाएँगे सभी को अपने मार्क्स जो हैं यहाँ कमेंट में डालने हैं कि हमारे इतने मार्क्स हैं। और जो कोर्स के बच्चे हैं वह कोर्स में जाकर यहाँ पर भी बताएँगे कि कितने उनके सही गए हैं और कोर्स में जाकर भी बताएँगे, जिससे कि पर्टिकुलर मैं आप लोगों को जान सकूँ, क्योंकि इस तरीके से मैं जान पाऊँगी कि कौन सा बच्चा जो है बहुत अच्छे से परफॉर्मेंस कर रहा है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि सभी यहाँ पर 50 में से 50 जो है वो लेकर आएँगे। ये सोचिए कि धीरे-धीरे जो है इन चीज़ों को कवर करते हुए चलेंगे, साथ में test देते हुए चलेंगे, आपकी तैयारी जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छे से हो जाएगी और आप लोगों को पता भी नहीं चलेगा इन छोटे-छोटे test के द्वारा। ठीक है, तो सभी लोग जो हैं जुड़ जाएं, जो नहीं जुड़े हैं उन लोगों को भी इन्फॉर्म कर दें कि हमारा जो है वह test हो रहा है, तो आप सब भी यहाँ पर पार्टिसिपेट कर सकते हो। ठीक है, और कोर्स के बच्चों से मैं दोबारा से यही कहूँगी, आप लोगों से मुझे इतनी उम्मीद है, जो भी मैंने पढ़ाया है उसी के आधार पर जो है यहाँ पर एक एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। और यहाँ तक कि मैंने आज यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं जो कि आपके एग्जाम में पहले पूछे जा चुके हैं 1st grade और 2nd grade में, तो वो क्वेश्चन भी मैंने यहाँ पर ले लिए हैं ताकि आप लोगों को भी आइडिया हो जाए कि कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। तो ध्यान से सुनिए क्वेश्चन 1, मान सिंह ने अकबर नगर नामक शहर की स्थापना कहाँ की थी? मानसिंह ने अकबर नगर नामक शहर की स्थापना कहाँ की थी? ऑप्शन देखिए, बिहार, उड़ीसा, काबुल या बंगाल। तो इतने प्यारे क्वेश्चन जो है वो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। यहाँ पर आपको बिल्कुल अच्छे से पता लग जाएगा कि एग्जाम में हमारे कैसे क्वेश्चन आने वाले हैं। हम लोगों ने रीट की जिस तरीके से तैयारी की थी और वहाँ 100% देखा था कि यहाँ जो हमने किया वही हमने एग्जाम में पाया भी था, उसी तरीके से अब यहाँ पर 2nd grade में भी होगा। तो जो बच्चे 1st grade की भी कर रहे हैं तो वो लोग भी यहाँ पर ध्यान दें। तो बिल्कुल लगा लिया है सभी ने आंसर। अब सही आंसर जो है वो देखिए, आंसर है बंगाल। ठीक है, यदि सही है तो क्या करेंगे आप, क्वेश्चन 1 का आंसर करेंगे डी, और गलत है तो वहां क्रॉस का लगाना है। ईमानदारी से यहाँ काम करना है आप लोगों को, क्योंकि अगर, अगर आप गलती से भी यहाँ बेईमानी करेंगे तो खुद के साथ ही दगा करेंगे, क्योंकि अगर आपको नहीं भी आता है तो कोई बात नहीं, आप लोगों को पता लगेगा कि हमारी कमी कहाँ है। रणथंभौर के चौहान प्रथम पराक्रमी शासक कौन थे जिसने दिग्विजय की नीति का अनुसरण किया था? रणथंभौर के चौहान प्रथम पराक्रमी शासक, पहला जो पराक्रमी शासक कौन था जिसने दिग्विजय की नीति का अनुसरण किया? हमीरदेव, वाकपति राज, गोविंद राज या दुर्लभ राज?
तो फटाफट से आंसर लगाइए, क्योंकि आप लोगों ने याद किया है तो आप बिल्कुल तुरंत ही आंसर लगा दोगे। तो यहाँ पर क्या रहेगा आंसर? चलिए सभी के आंसर जो हैं धीरे धीरे से आ रहे हैं। तो आंसर क्या होगा? यहाँ आंसर होगा वाक्पति राज, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, फटाफट से 50 क्वेश्चन करने हैं हमें। चौहान वंश के प्रतापी शासक विग्रहराज द्वितीय ने अनहिल पाटन के किस चालुक्य शासक को पराजित करके कर देने को विवश किया था? दो बार क्वेश्चन को पढ़ूँगी। चौहान वंश के प्रतापी शासक विग्रहराज द्वितीय ने अनहिल पाटन के किस चालुक्य शासक को पराजित करके कर देने को विवश किया था? ऑप्शन है जयचंद द्वितीय, अनिल राज प्रथम, मूल राज प्रथम या पुलकेशिन द्वितीय। तो फटाफट से सोचिए कि यहाँ पर चालुक्य शासक कौन है। थोड़ा सा जल्दी करना है। तो चलिए आंसर जो है वो लगा लिया है, बाद में सभी के देखूँगी। यहाँ आंसर है देखिए ऑप्शन सी, मूल राज प्रथम, ठीक है। तराइन के द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज की पराजय का क्या कारण था? क्यों हारा था पृथ्वीराज तराइन के द्वितीय युद्ध में? मोहम्मद गौरी द्वारा युद्ध की संपूर्ण तैयारी कर ली जाती है, पृथ्वीराज द्वारा आमोद प्रमोद में व्यस्त रहना, तराइन के पहले युद्ध के बाद सैनिक शक्ति को दोबारा से युद्ध हेतु पूर्ण रूप से संगठित न करना या उपरोक्त सभी। यहाँ केवल आपको आंसर देने हैं, बाकी जो भी कमेंट है वो आप लोग बाद में करिएगा, केवल और केवल यहाँ पर आंसर दीजिए। तो यहाँ पर जो सही उत्तर है वो क्या रहेगा? बिल्कुल तराइन के द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज क्यों हारा था? क्योंकि तराइन के प्रथम युद्ध के बाद जो है पृथ्वीराज ने सोचा ही नहीं था कि जो मोहम्मद गौरी है वापस युद्ध कर सकता है। तो मोहम्मद गौरी द्वारा युद्ध की पूरी तैयारी कर ली जाती है। पृथ्वीराज जो है वह अपने आमोद प्रमोद में व्यस्त रहते हैं और सैनिक शक्ति को दोबारा से संगठित नहीं करते हैं, ठीक है। उपरोक्त सभी होगा। अकबर द्वारा महाराणा प्रताप को महाराणा प्रताप के बातचीत हेतु भेजे गए दूतों का सही क्रम क्या है? तो ऑप्शन ए है जलाल खां, टोडरमल, मान सिंह, भगवंत दास, मान सिंह, जलाल खां, टोडरमल, भगवंत दास, जलाल खां, मान सिंह, भगवंत दास या टोडरमल, टोडरमल, जलाल खां, मान सिंह या भगवंत दास। तो ये वाला आंसर जो है वो सभी का वैसे ही सही होगा। मैंने आप लोगों को ट्रिक बताई है, कई बार तो मैंने यूट्यूब चैनल पर जब पढ़ाया है तो यहाँ पर भी मैंने सभी को बताई है, तो मुझे नहीं लगता किसी का भी गलत होगा। तो बिल्कुल ट्रिक अगर पता है तो आपने आंसर तो लगा ही लिया है। आंसर है जलाल खां, मानसिंह, भगवंत दास और टोडरमल। ठीक है, जमा भट्टो के नाम से मैंने आप लोगों को याद करवाया था। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा विद्वान पृथ्वीराज चौहान तृतीय के दरबार में नहीं था? तो कौन कौन थे यदि आपको याद है तो आंसर आ जाएगा चंदवरदाई, सोमदेव, जनार्दन या जयानक। तो सोचिए इसका सही आंसर क्या होगा। तो देखिए क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? आंसर बिल्कुल होगा सोमदेव। ठीक है, पृथ्वीराज चौहान तृतीय के दरबार में चंदवरदाई हैं, जनार्दन हैं, जयानक हैं। सोमदेव कहाँ के थे? विग्रह राज चतुर्थ के दरबार में। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? यहाँ कौन सी लाइन गलत है? डॉक्टर दशरथ शर्मा विजोलिया शिलालेख के आधार पर चौहानों ब्राह्मण वंश से उत्पन्न बताते हैं कि चौहान जो हैं उनकी उत्पत्ति ब्राह्मण वंश से हुई है। पंडित गौरीशंकर ओझा चौहानों को सूर्यवंशी मानते हैं। पृथ्वीराज रासो में चौहानों को चंद्रवंशी बताया गया है। कर्नल जेम्स टॉड ने चौहानों को विदेशी माना है। तो ये चीज तो मैंने इतने अच्छे से आप लोगों को पढ़ाई जब मैंने गुर्जर प्रतिहार शासक पढ़ाए, उसके बाद मैंने चौहान वंश जो पढ़ाया, तब मैंने कितनी बार ये चीज बताई है जिससे कि आप सही उत्तर तक पहुँच सकते हो। तो अब देखिए यहाँ पर जो है सही आंसर क्या होगा। मेरे लाइन पढ़ते ही आप लोगों को आंसर आ जाना चाहिए था। यहाँ पर आंसर होगा पृथ्वीराज रासो। ठीक है, क्योंकि यहाँ तो मत था अग्निकुंड का, तो ये लाइन जो है वो गलत है। मेवाड़ का marathon युद्ध कहा गया, किसे कहा गया? माहौली के युद्ध को, राणापुर के युद्ध को, दिवेर के युद्ध को या हल्दी घाटी के युद्ध को? तो किसको कहा गया मेवाड़ का marathon? फटाफट से सोचो इसका आंसर। तो हमें बहुत सारे क्वेश्चन करने हैं, इसका आंसर क्या होगा? बिल्कुल इसका आंसर होगा दिवेर का युद्ध। नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन नाइन, किस राजपूत राजा ने जगन्नाथ जैसे विद्वान को संरक्षण प्रदान किया था? तो किसके दरबार में थे? मेवाड़ के महाराणा राज सिंह, बीकानेर के राय सिंह, मारवाड़ के चंद्रसेन या आमेर के महाराजा मान सिंह। तो जगन्नाथ जैसे विद्वान जो हैं इनको संरक्षण किसने प्रदान किया था? तो बिल्कुल यहाँ आंसर जो है सही रहेगा, बिल्कुल आंसर सही है आमेर के महाराजा मानसिंह। चलिए, अजमेर के किस चौहान शासक ने दिल्ली के अजमेर के किस चौहान शासक ने दिल्ली के तोमर शासक को पराजित कर दिल्ली को अपने राज्य का अंग बना लिया? तो अजमेर के वो कौन से चौहान शासक थे जिन्होंने दिल्ली के तोमर शासकों को हराया? पृथ्वीराज द्वितीय, विग्रहराज द्वितीय, विग्रहराज चतुर्थ या अर्णोराज? तो सोचिए यहाँ पर जो आंसर है वह क्या रहने वाला है। तो जिनको आता है उन्होंने तो फटाफट से आंसर लगा भी लिया है, बहुत बढ़िया। कुछ बच्चों को तो ऐसा लगता है जैसे क्वेश्चन पढ़ते ही उन्हें आंसर आता है, क्योंकि तैयारी इस तरीके से वो लोग कर रहे हैं। आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही है, विग्रहराज चतुर्थ। और इसी वजह से इनके शासनकाल को क्या कहा जाता है? चौहानों का स्वर्णिम काल। नेक्स्ट देखिए, मालदेव के पश्चात मारवाड़ का शासक कौन बना? जैतमल, राम, पृथ्वीराज या चंद्रसेन? बहुत ही आसान सा प्रश्न है, मालदेव के पश्चात मारवाड़ का शासक कौन बना? तो क्या रहेगा इसका सही उत्तर? फटाफट से लगाना है, देर नहीं करनी है। तो यहाँ पर जो सही आंसर है, आंसर है चंद्रसेन। तो नोट करिए, अपनी पेन से नोट करिए कॉपी में कि हमारा आंसर सही है, और जिसका नहीं है वो बिल्कुल क्रॉस लगाएँ। किस राजपूत शासक ने मुगलों के विरुद्ध निरंतर प्रसंग स्वतंत्रता का संघर्ष जारी रखा और समर्पण नहीं किया? मारवाड़ के राव चंद्रसेन, आमेर के राजा भारमल, मेवाड़ के महाराजा अमर सिंह या बीकानेर के राजा राय सिंह? तो यहाँ पर क्या रहेगा आंसर? यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर रहेगा मारवाड़ के राव चंद्रसेन, ठीक है। और नहीं भी आता तब भी आप सही आंसर लगा सकते थे, क्योंकि राजा भारमल और महाराजा अमर सिंह, बीकानेर के जो राजा राय सिंह हैं, इन्होंने तो मुगलों का साथ दिया था, इनसे संघर्ष जो है वह नहीं हुआ था। यहाँ पर सबसे ज्यादा संघर्ष जो है मारवाड़ के राव चंद्रसेन करते हैं और आखिर तक समर्पण नहीं करते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन पृथ्वीराज चौहान तृतीय के समकालीन शासक नहीं था? गौड़ प्रदेश का शासक मोहम्मद गौरी, गुजरात का चालुक्य नरेश भीमदेव सेकंड, दिल्ली सुल्तान इल्तुतमिश, कन्नौज का गहड़वाल शासक जयचंद। एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो कि आप लोगों ने नहीं पढ़ा है।
तो वह कौन सा शासक है जो कि पृथ्वीराज चौहान तृतीय के समकालीन नहीं था? तो क्या रहेगा इसका सही आंसर? गौर प्रदेश का शासक मोहम्मद गौरी, चालुक्य शासक भीमदेव सेकंड, दिल्ली सुल्तान इल्तुतमिश या कन्नौज का गहड़वाल शासक जयचंद। तो बिल्कुल आंसर क्या रहेगा? ये क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में आ चुका है। तो यहाँ रहेगा दिल्ली सुल्तान इल्तुतमिश। ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी ने राजस्थान में सर्वप्रथम किस राज्य पर अधिकार किया था? जालोर, अजमेर, रणथंभौर या चित्तौड़? तो कब किया था? तो राजस्थान में सबसे पहले अलाउद्दीन खिलजी जो है अधिकार किस राज्य पर करते हैं? जालोर, अजमेर, रणथंभौर या चित्तौड़? तो चलिए यहाँ पर चलिए थोड़ा सा आसान कर देती हूँ, आपका बी और डी ऑप्शन जो है वो हटा दें। अब बताइए फटाफट से आंसर, जालोर या रणथंभौर। तो अब इतना आसान कर दिया है। तो बिल्कुल क्वेश्चन नंबर 14 का सही आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी, रणथंभौर। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, प्रतिहार वंश की मंडोर शाखा के किस शासक ने अपनी राजधानी मंडोर से मेड़ता स्थानांतरित की? बौडक, नागभट प्रथम, कुक्कुक या रज्जिल? किसने की? तो यहाँ पर जो सही आंसर क्या रहेगा? तो बिल्कुल आंसर रहेगा, क्या रहेगा, सॉरी क्या रहेगा? नागभट प्रथम। ठीक है, क्या किया था इसने? याद आया होगा, राजधानी मंडोर से मेड़ता बनाई, मेड़ता से फिर भीनमाल बनाई, ठीक है, और भीनमाल से उज्जैन बनाई थी। ठीक है, चलिए, किस चौहान शासक के काल में चौहान राज्य का सर्वाधिक विस्तार हुआ और उस काल का, उस काल को चौहानों का स्वर्णिम काल माना जाता है? तो बातों ही बातों में मैंने आपको इसका आंसर बता भी दिया था, विग्रहराज प्रथम, पृथ्वीराज तृतीय, विग्रहराज चतुर्थ या अजय राज।
तो इसका सही आंसर रहेगा, देखिए आप लोगों ने क्या लगाया है, क्या वो आंसर जो है विग्रहराज चतुर्थ है? तो बिल्कुल आप लोग सही हो, विग्रहराज चतुर्थ इसका सही आंसर है कि चौहानों का स्वर्णिम काल माना जाता है विग्रहराज चतुर्थ के शासन काल को, जिन्हें हम बीसल देव भी कहते हैं। चौहानों की उत्पत्ति ऋषि वशिष्ठ द्वारा आबू पर्वत पर किए गए अग्निकुंड से हुई थी। इस मत के समर्थक कौन-कौन थे? पृथ्वीराज रासो व मुहणोत नैन्सी, पृथ्वीराज रासो, पंडित गौरीशंकर, हीराचंद ओझा और Dasharath Sharma, Prithviraj Raso, colonel James Tod, Suryamal Mishran, Prithviraj Raso, Muhnot Nainsi या सूर्यमल मिश्रण। तो यहाँ पर इस मत का समर्थन कौन करता है? अग्निकुंड मत का ये करते हैं पृथ्वीराज रासो, मुहणोत नैन्सी और सूर्यमल मिश्रण। तो यहाँ ऑप्शन ए भी सही है, लेकिन ऑप्शन डी उससे भी ज्यादा सही है, क्योंकि सूर्यमल मिश्रण जो है ऑप्शन ए में नहीं है। ठीक है, चलिए, राजा मानसिंह के दरबारी कवियों द्वारा लिखी गई निम्न पुस्तकों में कौन सा जोड़ा सुमिलित है? नर्तन निर्णय कृष्ण भट्ट ने, पुंडरीक विट्ठल रामचंद्रोदय, राय मुरारी दास ने मानचरित, पुंडरीक विट्ठल ने रामचंद्रोदय, राय मुरारी दास ने मानचित्र। राय मुरारी दास ने क्या? मानचित्र। ठीक है, तो कौन सा जोड़ा जो है सुमेलित है? तो यहाँ पर राजा मानसिंह के दरबारी कवि कौन-कौन हैं उसी से पता चल जाएगा सही उत्तर। तो चलिए, लगा लिया है आप लोगों ने आंसर। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए, तो आंसर रहेगा यहाँ पर ऑप्शन सी, राजा मानसिंह के दरबारी कवि हैं राय मुरारी दास और पुंडरीक विट्ठल हैं। ठीक है, राय मुरारी दास ने मानचरित्र और पुंडरीक विट्ठल ने रामचंद्रोदय पुस्तक लिखी या ग्रंथ लिखे। अलाउद्दीन और जालोर के सोनगरा चौहान कानड़ देव के बीच में संघर्ष का कारण किसने बताया कि अलाउद्दीन की पुत्री फिरोजा वीरमदेव से प्रेम करती थी और वीरमदेव उसे स्वीकार नहीं किया था। ठीक है, देखिए ये वाला क्वेश्चन भी एग्जाम में आ चुका है। अब मैंने आप लोगों को ये चीज बहुत अच्छे से पढ़ाई है कि ये कहने वाले कौन हैं, अमीर खुसरो हैं, मुहणोत नैन्सी हैं, पद्मनाभ हैं या अलबरूनी हैं। तो इन चारों में से क्या रहेगा आंसर सही, कौन कहता है ये?
कि अलाउद्दीन और कानड़ देव के बीच में संघर्ष का कारण जो है, वह अलाउद्दीन की पुत्री फिरोजा और वीरम देव से प्रेम करती थी और वीरम देव ने ये स्वीकार नहीं किया था। तो इन दोनों की कहानी जो है, उसे कहने वाले कौन हैं? तो बिल्कुल आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल आंसर सही है, मोहनोत नैन्सी ने कहा ये। चलिए नेक्स्ट है, राजा मान सिंह की मृत्यु जहांगीर के दक्षिण में अहमदनगर अभियान के दौरान हुई थी, तो किस स्थान पर हुई थी? आमेर के राजा मानसिंह की मृत्यु कहाँ हुई थी? बुरहानपुर में, मानपुर नगर में, कूच बिहार में या एलिचपुर में? तो अब इसका आंसर जो है सोचने की भी जरूरत नहीं है कि मान सिंह की मृत्यु कहाँ हुई थी, यहाँ पर ये पूछा गया है। तो चलिए इसमें बिल्कुल भी इतना ज्यादा टाइम नहीं दिया जाएगा, बहुत है इतना टाइम, क्योंकि सभी जानते हैं राजा मान सिंह की मृत्यु एलिचपुर में हुई थी। तो वेरी गुड, जिनका भी सही है। जोधपुर के निकट ओसिया में मंदिरों का निर्माण किसने करवाया? चौहानों ने, कछवाहों द्वारा, प्रतिहारों द्वारा या राठौड़ों द्वारा? अब देखिए, कई बच्चों को क्या जॉब चाहिए होती है, लेकिन किस तरीके से चाहिए होती है, तो वो टीचर की बात जो है वह सही तरीके से नहीं मानते हैं। और यदि वो मानने लग जाएं, वाकई में मानने लग जाएं किसी एक टीचर की, ठीक है, तो क्या होता है, भले ही आप मेरी ना माने, किसी की भी माने, जिसे भी आप मानते हो, तो पढ़ाई जो है वह बहुत अच्छे तरीके से हो जाएगी, ठीक है। और लेकिन आप यदि भटकोगे कि मुझे तो वहाँ का कोर्स भी चाहिए, वहाँ का कोर्स भी चाहिए, मैं तो यहाँ से भी पढ़ूंगा, वहाँ से भी, और वह दसों कोर्स को बटोरने की कोशिश करे तो कुछ भी हासिल नहीं होता है, ठीक है। इसीलिए फोकस जो है एक जगह करिए, बुक से पढ़ रहे हैं बुक से पढ़िए, कोर्स लेकर पढ़ रहे हैं कोर्स से पढ़िए, कोचिंग से आप लोग कर रहे हैं कोचिंग से करिए, लेकिन एक जगह से करिए। तो बिल्कुल आंसर रहेगा यहाँ पर प्रतिहारों द्वारा। अजय राज चौहान अजमेर नगर बसाकर उसे अपनी राजधानी बनाया और चांदी और तांबे के सिक्के चलाकर अपनी राजनीतिक प्रतिभा का परिचय दिया। ये सिक्के किस नाम से चलाए अजय राज ने? श्री हर्ष, श्री अजय देव, श्री चौहान कुलभूषण या श्री वासुदेव?
तो यहाँ पर सही आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल आंसर रहेगा श्री अजय देव। चलिए, प्रथम खिलजी सुल्तान जिसने रणथंभौर दुर्ग पर आक्रमण किया वह कौन था? जलालुद्दीन, शिहाबुद्दीन, मुबारक या अलाउद्दीन? तो वह कौन सा खिलजी शासक, कौन सा खिलजी सुल्तान जिसने रणथंभौर दुर्ग पर आक्रमण सबसे पहली बार किया? तो बिल्कुल यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? जलालुद्दीन। ठीक है, बारह सौ इक्यानवे बानवे में सबसे पहले जलालुद्दीन रणथंभौर दुर्ग पर आक्रमण करता है। ठीक है, अलाउद्दीन बाद में करता है। किस चौहान शासक ने अजमेर को सबसे पहले अपनी राजधानी बनाया? अजय राज, पृथ्वीराज द्वितीय, विग्रहराज या पृथ्वीराज प्रथम? तो जिसको भी क्वेश्चन बहुत इजी लग रहे हैं उसकी वजह क्या है कि आप लोगों ने बहुत अच्छे से समझकर और यहाँ पर test दे रही हो। ठीक है, और जिनके आंसर गलत आ रहे हैं उसका रीजन यही है कि वो लोग अभी भी ये समझ नहीं रहे हैं कि पढ़ाई जो है अभी से स्टार्ट कर दें यदि आप वाकई में गवर्नमेंट जॉब चाहते हैं। तो इसका सही आंसर है अजय राज। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 25, अलाउद्दीन खिलजी ने किस दुर्ग को विजित कर उसका नाम खैराबाद रखा? चित्तौड़गढ़, लोहागढ़, रणथंभौर या शिवाना? तो यहाँ पर सही आंसर क्या रहेगा? आंसर रहेगा शिवाना। ठीक है, तो सबका सही होना चाहिए। चलिए, हल्दी घाटी के युद्ध को किस विद्वान ने खमनोर का युद्ध कहा? Colonel James Tod, Abul Fazl, Badayuni, Gopinath Sharma. तो किसने कहा था हल्दी घाटी के युद्ध को खमनोर का युद्ध? तो देखिए इसका सही आंसर जो है वह क्या है? बिल्कुल इसका सही आंसर तो बच्चे सही लगा रहे हैं, इसका आंसर है अबुल फजल। ठीक है, कर्नल जेम्स टॉड मेवाड़ की थर्मोपल्ली कहते हैं, अबुल फजल खमनोर का युद्ध कहते हैं, बदायूनी गोगुंदा का युद्ध कहते हैं।
आमेर के शासक मान सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? तो हमने अभी देखा था मृत्यु एलिचपुर में हुई थी। जन्म कहाँ हुआ था? निजामाबाद, हैदराबाद, दौसा या मोजमाबाद। अब क्वेश्चन तो इजी ही होते हैं जिसने पढ़ाई की है, हार्ड उनके लिए होते हैं क्वेश्चन जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा। तो इसका सही आंसर है मोजमाबाद, ठीक है, ऑप्शन ई बिल्कुल, डी बिल्कुल करेक्ट है। चौहान राजवंश का संस्थापक शासक है अर्णोराज, वासुदेव, सोमेश्वर या पृथ्वीराज तृतीय। तो मैंने आप लोगों को क्या बताया था, यहाँ पर एक ट्रिक बताई थी मैंने आप लोगों को, बहुत अच्छे। यहाँ पर देखिए मैंने ट्रिक बताई थी आप लोगों को कि वासुदेव चौहान, वासुदेव श्री कृष्ण जो हैं पाँच सौ इक्यावन का प्रसाद चढ़ाया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके की ट्रिक मैंने आप लोगों को बताई थी, याद आई होगी। तो इन्होंने पाँच सौ इक्यावन में चौहान राजवंश की स्थापना की थी। पृथ्वीराज चौहान तृतीय का समकालीन चालुक्य शासक कौन था? भीमदेव प्रथम, जयचंद, परमार्दिदेव, परमर्दिदेव है यहाँ सी ऑप्शन में, भीमदेव सेकंड। पृथ्वीराज चौहान तृतीय का समकालीन चालुक्य शासक कौन था? तो क्या रहेगा इसका सही आंसर? फटाफट से आंसर लगाते जाइए, अंत में काउंट करिएगा, कमेंट बॉक्स में डालिएगा कि कितने आंसर जो हैं वो आप लोगों ने राइट किए हैं। तो हम 29 क्वेश्चन जो है उस पर पहुँच गए हैं। आंसर क्या है इसका? बिल्कुल भीमदेव सेकंड। नेक्स्ट देखिए 30 क्वेश्चन क्या है कि हमीर ने सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के किस विद्रोही सेनापति को रणथंभौर दुर्ग में शरण दी थी? अमीर खां, मीर मोहम्मद शाह, मीर अलाबंदे खां या मीर जुबेर खां? तो किसको शरण दी थी जिस वजह जिस वजह से अलाउद्दीन खिलजी जो है हमीर देव चौहान पर आक्रमण करता है? तो यहाँ क्वेश्चन नंबर थर्टी का सही आंसर क्या है? ए है, बी है, सी है या डी है? तो बिल्कुल आंसर क्या है? ऑप्शन बी है, मीर मोहम्मद शाह। कौन सा राजपूत सरदार हल्दी घाटी के युद्ध में राणा प्रताप के पक्ष में नहीं लड़ा था? राम सिंह तंवर, बीदा झाला, रावत कृष्णदास चुंडावत, अशोक परमार।
तो देखिए खानवा का युद्ध, वहाँ पर भी आपको राजपूत शासकों के नाम याद रखने थे, वहीं हल्दी घाटी युद्ध में भी याद रखने थे, ठीक है। तो अब ये दोनों जो है वो मिक्स हो जाते हैं, तो यहाँ पर आंसर वही सही दे पाएगा जिसने अलग-अलग याद किए हैं। तो चलिए आंसर जो है वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। क्वेश्चन 31 का सही आंसर है अशोक परमार, ठीक है, क्योंकि यहाँ हल्दी घाटी युद्ध से संबंधित नहीं है, ये कहाँ से संबंधित है? राणा सांगा का जो खानवा का युद्ध हुआ था वहां इन्होंने इनका साथ दिया था। चलो 32 क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा ग्रंथ राणा कुंभा द्वारा कृत नहीं है, जो राणा कुंभा ने नहीं लिखा है? कलानिधि, संगीत राज, संगीत मीमांसा या सुंद प्रबंध। तो क्या रहेगा इसका सही आंसर? तो यहाँ जो आंसर रहेगा वो रहेगा कलानिधि, ठीक है, यहाँ पर ये राणा कुंभा द्वारा कृत नहीं है। चित्तौड़ का तीसरा शाखा कब हुआ? 1570 में, 1568 में, 1567 में या 1569 में? तो इसका सही आंसर क्या रहेगा? 1570, 1568, 1567 या 1569। तो यहाँ जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा 1568 ईस्वी, ठीक है। अगर यहाँ लिखा होता मेवाड़ का तीसरा शाखा कब हुआ तब भी आंसर यही होता, राणा उदय सिंह के समय। हल्दी घाटी युद्ध को बदायूं ने किस युद्ध की संज्ञा दी? थर्मोपल्ली युद्ध, खमनोर का युद्ध, दिवेर का युद्ध या गोगुंदा का युद्ध? तो अभी मैंने ही आप लोगों को इसका सही आंसर बता दिया था, तो अब कोई भी गलत नहीं करेगा। फटाफट से बताइए, हल्दी घाटी युद्ध को बदायूनी ने किस युद्ध की संज्ञा दी? तो इसका सही आंसर जो है वो क्या है? यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो रहेगा गोगुंदा का युद्ध, ठीक है। और बदायूनी की एक जो पुस्तक है वो क्या थी, उसका नाम मुंतखब उत तवारिख, ठीक है, जिसमें उन्होंने हल्दी घाटी के युद्ध का वर्णन किया। अलाउद्दीन खिलजी और मेवाड़ वासियों के बीच चित्तौड़गढ़ की घेराबंदी किस वर्ष हुई थी? 1534, चौदह सौ सत्तासठ, पंद्रह सौ सतासठ या 1303।
क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि अलाउद्दीन खिलजी ने मेवाड़ की घेराबंदी कब की थी, किस वर्ष की थी? तो यहाँ आंसर रहेगा ऑप्शन डी 1303 ईस्वी, ठीक है, रतन सिंह के समय। निम्न में से कौन ग्रंथ, कौन सा ग्रंथ कुंभा द्वारा रचित नहीं है? ऑप्शन देखिए, संगीत राज, संगीत मीमांसा, संगीत स्वप्न या सूर प्रबंध। तो ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन जो है वह थोड़ा सा बदल गए हैं। तो यहाँ पर आंसर रहेगा कुंभा द्वारा रचित कौन सा नहीं है? संगीत राज, संगीत मीमांसा, संगीत स्वप्न या सूर प्रबंध। तो बिल्कुल सही आंसर है इसका संगीत स्वप्न, ठीक है। हमने अभी देखा था संगीत राज, संगीत मीमांसा जो है महाराणा कुंभा द्वारा रचित है, सूर प्रबंध भी है, लेकिन संगीत स्वप्न ऐसा कोई भी रचित उन्होंने नहीं किया। मेवाड़ के किस शासक के समय जावर में चांदी की खान से खनन प्रारंभ हुआ? कुंभा, रतन सिंह, लक्ष्य सिंह या क्षेत्र सिंह? तो इनके समय मेवाड़ में बहुत अच्छे समय जो चल रहे थे, तो वो कौन से शासक थे जिनके समय जावर में चांदी की खान से खनन प्राप्त प्रारंभ जो है वह हुआ? तो बिल्कुल यहाँ है राणा लाखा, जिन्हें लक्ष्य सिंह भी कहते हैं। निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो ध्यान से देखिए, हल्दी घाटी का युद्ध 18 जून 1576, महाराणा प्रताप का राज्य अभिषेक 25 फरवरी 1571, राणा प्रताप का देहांत 19 जनवरी पंद्रह या राणा प्रताप का जन्म 9 मई 1540। तो क्या रहेगा इसका सही आंसर? यहाँ पर कौन सी लाइन जो है वह गलत है? अब देखिए, चलो लगा लिया है सबने। अब देखिए इसका सही आंसर बिल्कुल यहाँ पर जो आंसर रहेगा, महाराणा प्रताप का राज्य अभिषेक 25 फरवरी 1571 को नहीं हुआ था, ठीक है। तो यह कब हुआ था? महाराणा प्रताप का राज्य अभिषेक 28 फरवरी 1572 को हुआ था, ठीक है, जब राणा उदय सिंह की मृत्यु हुई थी। और हल्दी घाटी का युद्ध जो यदि 18 जून के बदले यहाँ पर 21 जून आता तब भी ये सही रहता। और कभी भी एग्जाम में 18 जून और 21 जून एक साथ नहीं आएँगे, और यदि आते हैं तो वो क्वेश्चन जो है जरूर डिलीट माना जाएगा। निम्न में से कौन सा शासक अभिनव भरताचार्य के नाम से प्रसिद्ध है? राणा सांगा, राणा कुंभा, भारमल या जयसिंह?
क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का सही आंसर आप लोग दीजिए, फटाफट से दीजिए। तो इसका जो सही आंसर है बिल्कुल राणा कुंभा, ठीक है, जिनको कई उपाधियाँ प्राप्त थी, जिसमें एक थी अभिनव भरताचार्य। गणेश्वर सभ्यता के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? यहाँ अत्यधिक मात्रा में लोहे के आयुध और उपकरण मिले हैं। रतन चंद्र अग्रवाल के निर्देशन में यहाँ 2800 ईसा पूर्व की सभ्यता के अवशेष मिलते हैं। गणेश्वर सभ्यता कांतली नदी के उद्गम पर स्थित है। गणेश्वर सभ्यता को भारत की ताम्र सभ्यताओं की जननी माना जाता है। तो यहाँ पर कौन सा कथन जो है सत्य नहीं है? इसका मतलब ये है कि आप लोगों को गणेश्वर सभ्यता के बारे में सारी चीजें पता होनी चाहिए, तभी आप इसका सही आंसर दे पाओगे। तो बिल्कुल यहाँ पर क्या रहेगा कि यहाँ पर अत्यधिक मात्रा में लोहे के आयुध मिले और गणेश्वर सभ्यता जो है यह 2800 ईसा पूर्व की है। रतन चंद्र अग्रवाल के निर्देशन में जो है यहाँ पर जो उत्खनन कार्य जो है वह किया जाता है। तो बिल्कुल यहाँ सही क्या होगा आंसर? यहाँ होगा कि यहाँ पर अत्यधिक मात्रा में लोहे के आयुध उपकरण नहीं मिले हैं, ठीक है। बाकी तीनों ऑप्शन जो हैं इसके बारे में सत्य हैं। नेक्स्ट देखिए 41 क्वेश्चन, हाइड्रोलिक रूलर कहा गया है, किसे कहा गया है? किस शासक को? अनूप सिंह को, मान सिंह को, राज सिंह को या राय सिंह को? तो सोचिए इसमें से आंसर क्या होगा। आमेर के मान सिंह जिनको हाइड्रोलिक रूलर कहते हैं, मेवाड़ के राज सिंह हैं या बीकानेर के राय सिंह। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा, जिसको आता है उन्होंने लगा भी लिया है, तो बिल्कुल आंसर रहेगा सही मेवाड़ के राज सिंह जिन्हें हाइड्रोलिक रूलर कहा गया है। वह प्रथम राजपूत शासक जिसने अपनी रणनीति में दुर्ग के स्थान पर जंगल और पहाड़ी क्षेत्र को अधिक महत्व दिया। राव चंद्रसेन, राव उदय सिंह, राव मालदेव या महाराणा प्रताप। तो इनमें से कौन सा राजपूत शासक है जिसने लड़ाई जो है, संघर्ष जो है वह किले में ना करके जंगल और पहाड़ी क्षेत्रों से ही सर्वाधिक किया, ठीक है, और आजीवन जंगल और पहाड़ी क्षेत्रों में ही घूमकर लड़ाई करते रहे, संघर्ष करते रहे और अंत तक उन्होंने मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की।
तो बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर जो है आप लोग सोच रहे हैं सही है, राव चंद्रसेन, ठीक है, मारवाड़ के राव चंद्रसेन। निम्न में से किस मुद्दे को लेकर मेवाड़ के महाराणा संग्राम सिंह व मांडू के सुल्तान महमूद के बीच युद्ध हुआ था? तो यहाँ पर सुल्तान महमूद कौन है? महमूद प्रथम। बाज बहादुर, मेदिनी राय, आसफा खां, जलाल खां। तो किसकी वजह से मेवाड़ के महाराणा सांगा जो हैं और सुल्तान महमूद के बीच में युद्ध होता है? तो देखिए बहुत ही अच्छे से धीरे-धीरे हम लोग क्वेश्चन आंसर भी कर रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं किया है। जिनको लग रहा है बहुत धीमे हैं तो कोई बात नहीं, जिनको लग रहा है तेज हैं तो प्लीज तेज नहीं हूँ, बिल्कुल धीरे ही चल रही हूँ। तो इसका आंसर जो है वो क्या है? मेदिनी राय, ठीक है। हमीर देव चौहान ने अपने जीवन में सत्रह युद्ध लड़े, जिसमें से सोलह युद्ध जीते। अंतिम युद्ध वह हारा था तेरह सौ तीन में, अलाउद्दीन के विरुद्ध हार गया। तो यह युद्ध वह किसके धोखे के कारण हारा था? रणमल व रतिपाल, जैता व कूपा, चाचा व मेरा, गांगे व नागार्जुन। तो ए ऑप्शन है रणमल व रतिपाल, बी है जैता व कूपा, सी है चाचा व मेरा और डी है गांगे व नागार्जुन। तो सही बिल्कुल आंसर क्या है? रणमल और रतिपाल, ठीक है। नहीं भी याद रहता है तो याद रखिएगा रणथंभौर दुर्ग, तो रणथंभौर में र से आता है स्टार्ट वह, और वहीं पर यहाँ पर गद्दारों के नाम पूछ लें तो वह भी रा से ही स्टार्ट होते हैं, ठीक है, रणमल और रतिपाल। बैराट सभ्यता स्थल के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? इसकी बीजक की पहाड़ी व भीम डूंगरी पुरातत्व की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, क्या ये सही है? यहाँ एक कमरे में 36 चांदी की मुद्राएँ मिली हैं जो भारतीय यूनानी शासकों की हैं। महाभारत में इसका उल्लेख मत्स्य जनपद की राजधानी विराटनगर के रूप में हुआ है। यहाँ से बौद्ध मठ के अवशेष प्राप्त हुए हैं। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुका है। अब बताइए इसका सही आंसर कि इनमें से कौन सा कथन जो है वह गलत है। आपने इन चारों को ही पढ़ा है बैराट सभ्यता में, फिर भी यहाँ पर एक क्वेश्चन, एक ऑप्शन जो है वह गलत है।
तो आंसर देखिए यहाँ पर आ रहे हैं और यहाँ पर थोड़ा सा गड़बड़ है। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा, देखिए ए ऑप्शन की बीजक की पहाड़ी भीम डूंगरी पुरातत्व की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, ये तो बिल्कुल सही है। सी ऑप्शन है महाभारत में इसका उल्लेख मत्स्य जनपद की राजधानी विराटनगर के रूप में हुआ है, ये भी सही है। यहाँ से बौद्ध मठ के अवशेष प्राप्त हुए हैं, ये भी सही है। बी ऑप्शन है कि यहाँ एक कमरे में 36 चांदी की मुद्राएँ मिली हैं, यहाँ तक तो सही है, जो भारतीय यूनानी शासकों की हैं, तो सभी 36 चांदी की मुद्राएँ भारतीय यूनानी शासकों की नहीं थी, ठीक है। 36 चांदी की मुद्राएँ तो मिली हैं, लेकिन सभी भारतीय यूनानी शासकों की नहीं थी, ये लाइन गलत हो गई। तो आंसर रहेगा ऑप्शन बी। मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति की मोहर पर निम्न में से कौन सा पशु उत्कीर्ण नहीं है? बैल, गेंडा, बाघ या हाथी? अब देखिए ये एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, तो एज इट इज मैंने वहीं से उठा लिया है। तो अब यहाँ पर आपको सोचना है थोड़ा कि आप लोगों ने जो सभ्यताएँ पढ़ी हैं तो आपको याद आना चाहिए कि मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति की मोहर पर निम्न में से कौन सा पशु उत्कीर्ण नहीं है। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जबकि आपने कालीबंगा और गणेश्वर सभ्यता, आहर सभ्यता यही पढ़ी है, तो यहाँ पर आप कैसे लगाओगे? तो सोचिए मोहनजोदड़ो यानी सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित जो है यहाँ बात हो रही है, तो कौन-कौन से जानवर जो हैं वो लोग पालते थे, यहीं से आंसर जो है वो आप लोग सही लगा लोगे। तो बिल्कुल आंसर रहेगा ऑप्शन ए बैल। ठीक है, छोटिंग भट्ट तथा धनेश्वर भट्ट दोनों विद्वान किस शासक के दरबार में थे? राणा मोकल, राणा सांगा, राणा कुंभा, राणा लाखा। तो छोटिंग भट्ट और धनेश्वर भट्ट ये दोनों विद्वान किस शासक के दरबार में थे? तो सही आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल यहाँ आंसर रहेगा राणा लाखा। तो चलिए नेक्स्ट देखिए, कर्मचंद्र वंशोत्कीर्तन काव्य पुस्तक लिखी, किसने लिखी? कर्मचंद्र ने, जयसोम ने, राय सिंह ने या मुंशी देवी प्रसाद ने? किसने लिखी थी कर्मचंद्र वंशोत्कीर्तन काव्य पुस्तक?
तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा, सही आंसर वो क्या रहेगा कि कर्मचंद्र वंशोत्कीर्तन काव्य पुस्तक जो है वह लिखने वाले हैं जयसोम, ठीक है। और जयसोम जो है किसके दरबार में थे? राय सिंह के, बीकानेर के राय सिंह के दरबारी थे, जिसमें इन्होंने राय सिंह को राजेंद्र भी कहा था, ठीक है। क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा जा सकता है। निम्न में से सत्य कथन है। गिद्धौर के राजा पूरणमल को पराजित किया। मान सिंह 1581 से 87 तक काबुल रहा। मान सिंह पंद्रह में रणथंभौर अभियान में था। उपरोक्त सभी। अब ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। यहाँ कंफ्यूजन क्या है कि यहाँ पर केवल इतना लिख दिया कि निम्न में से सत्य कथन है, तो ये सोचना चाहिए सभी को कि यहाँ पर तीन जो ऑप्शन है इसमें किसकी बात हो रही है? मान सिंह की बात हो रही है, ठीक है। तो मान सिंह से संबंधित क्वेश्चन है यह। गिद्धौर के राजा पूरणमल को पराजित किया। मान सिंह 1581 से 87 तक काबुल रहा। पंद्रह में रणथंभौर अभियान में था। क्या ये तीनों ही लाइनें सही हैं? तो बिल्कुल सभी लाइनें सही हैं, तो यहाँ ऑप्शन डी सही है। चलिए अब हम अंतिम क्वेश्चन पर पहुँच गए हैं। अकबर ने उदयपुर का क्या नाम रखा था? मुहम्मदाबाद, मोमिनाबाद, खिजराबाद या खैराबाद? अकबर ने उदयपुर का क्या नाम रखा था? तो सोचिए फटाफट से इसका सही आंसर। तो बिल्कुल यहाँ पर सही आंसर रहेगा मुहम्मदाबाद, ठीक है, या मोहम्मदाबाद, ठीक है। मुहम्मदाबाद ना लिखकर मोहम्मदाबाद भी होता तब भी ये सही होता, ठीक है। 1576 ईस्वी में अकबर जो है उदयपुर पर अधिकार कर लेता है और उसका नाम बदल कर रख देता है मुहम्मदाबाद। तो इन 50 में से कितने आपने सही किए हैं सभी को बताना है, सबके मैं देखूँगी और सबके नाम लेकर नेक्स्ट जो भी test होगा उसमें मैं आप लोगों को बताऊँगी कि किसने जो है बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है। और देखिए कोर्स के बच्चों से मैंने स्टार्टिंग में ही कह दिया था आप लोगों से मुझे बहुत उम्मीद है और आप लोग 50 में से 50 यहाँ पर सही किए हुए हैं, ये मैं जानती हूँ। तो जिसने नहीं किया है तो वो लोग प्लीज़ पढ़ाई पर ध्यान दें। तो चलिए इसी तरीके से हम लोग तैयारी करेंगे और नेक्स्ट वीडियो जो है वो आप लोगों को मिलते रहेंगे। पीडीएफ आप लोगों को मिल ही रही है, आप लोगों के हाथों में है सब कुछ, तो पढ़ने का काम जो है वो आप लोगों को करना ही होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके से। Thank you.